अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? मैं लेके आई हूँ एक न्यू रेसिपी जो कि शाम के चाय के साथ कुछ स्नैक। तो सबसे पहले हम लोगों ने चिकन ले लेनी है बोनलेस, उसको अच्छे से सॉफ्ट कर लेना है। इसके अंदर ज़रा सा भी पानी नहीं होना चाहिए और अगर है तो थोड़ा सा टिश्यू के साथ सॉफ्ट कर लें। उसके बाद मैंने ये मोटे मोटे प्याज काटे हैं क्योंकि हमने इनको चॉप करना है तो चॉप करना है तो इसलिए इनको ज़्यादा बारीक बारीक काटने की ज़रूरत नहीं है। हमने इनको सबसे पहले प्याज़ों को चॉप में डाल के ज़रा सा चॉप कर लेना है, हल्का सा घुमा के फिर हमें इसके अंदर चिकन ऐड करेंगे। उसके बाद एक एक जो चिकन का पीस है वो लेते जाएंगे, चॉपर में डालते जाएंगे और उनको चॉप करते जाएंगे। अगर हम सारा चिकन ऐड कर देंगे वो सही से चॉप नहीं होगा और उनके कबाब अच्छे नहीं बनेंगे। तो इस तरह से एक एक चिकन का पीस उठाते जाएंगे और उसको चॉपर में डालते जाएंगे। उसके बाद मैं एक चम्मच जो है लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड करूँगी और उसी के साथ जो है हरी मिर्चों का एक चम्मच पेस्ट जो है वो ऐड कर दूँगी। इनको भी हल्का सा घुमा दूँगी क्योंकि जो लहसुन अदरक और पेस्ट डाला है वो मिक्स हो जाए। फिर उनको मैं एक बॉल में निकालूँगी और एक चम्मच पिंक सॉल्ट का ऐड करना है, एक चम्मच कुटी लाल मिर्च का ऐड करना है, एक चम्मच जो है भुना हुआ कुटा हुआ धनिया और भुना हुआ कुटा हुआ ज़ीरा, एक एक चम्मच सबका ऐड करना है। आप अपने हिसाब से ऐड कर लीजिएगा, मैंने अपने हिसाब से किया। इन सबको अच्छे से मिक्स करना है। अब मैंने एक डिश ली है, उसके ऊपर प्लास्टिक की शीट लगा के ऑयल ग्रीस कर दिया है। जब मैंने शीट यूज़ की वो आपको वीडियो में नज़र आ रही होगी। ऐसे पतले पतले से कबाब बना लेने कि चिकन अंदर से कच्ची ना रहे, अच्छे से जो है पक जाए। एक तवा लिया है, उसके ऊपर मैं ऑयल ग्रीस करूँगी। ऑयल ग्रीस करने के बाद इन सब कबाबों को इसमें फ्राई कर लेंगे। दो मिनट एक साइड पे देने हैं, दो मिनट दूसरी साइड पे देने हैं, क्योंकि चिकन है अंदर से जो इसको पकना ज़रूरी है, इसका कच्चा पन ना रहे। ये देखिए कितना प्यारा गोल्डन सा कलर आया और मैंने इनको जो है साइड चेंज कर दी इनकी। उम्मीद करती हूँ आपको आज की वीडियो जो है पसंद आई होगी। अल्लाह हाफिज़।